प्रिग्नेंसी के सारे सिंटम्स दिख रहे हैं लेकिन फिर भी प्रिग्नेंसी टेस्ट निगेटिव ऐसा कई महिलाओं के साथ होता है या फिर आप प्रोटेक्शन के साथ रिलेशन बना रहे हैं फिर भी पीरेड टाइम पर नहीं आ रहे हैं तो इसके पीछे कारण क्या है य इसी के बारे में बात करूंगी और आपको बताऊंगी कि अगर आपको pregnancy की लक्षर दिख रहे हैं तो कब आपको pregnancy test kit false negative result दे सकती है और अगर आपके सिर्फ periods डिले हो गए हैं तो इसके पीछे का कारण क्या होता है और आपको क्या करना चाहिए तो आप इस वीडियो को end तक ज होता है इसका मतलब यह होता है कि आपको pregnancy तो होती है लेकिन pregnancy test kit में result negative आता है और इसी को हम बोलते हैं false negative अब अगला सवाल यह आता है कि false negative क्यों आता है तो इसके पीछे कुछ कारण होते हैं और खास तोर पर false negative result आने के लिए महिलाएं जिम्मिदार होती है क्योंकि वो जा pregnancy conceive कर रखी होती है तो चलिए बात करते हैं उन गलतियों के बारे में जो कि आपको नहीं करनी चाहिए और इसमें सबसे पहली गलती होती है एक्सपायर pregnancy test kit कर इस्तिमाल करना कई बार महिलाएं pregnancy test kit को खरीद कर रख लेती हैं ताकि जब भी ज़रूरत पड़े वो अपनी pregnancy को test कर लें लेकिन हर pregnancy test के लिए एक्सपायरी होती है और ये kits घर में पड़े पड़े एक्सपायर हो जाती हैं तो जब भी आप pregnancy test kit खरीदे या इस्तिमाल करें तो एक बार पहले ये जरूर चेक कर लें कि test kit एक्सपायर तो नहीं हो गई है क्योंकि अगर test kit एक्सपायर हो ये जानने की इतनी ज़्यादा जल्दी होती है कि वो समय से पहले ही अपना pregnancy test कर लेती हैं यानि कि जैसे ही महिलाओं को pregnancy के symptoms दिखाई देने लगते हैं और period miss होने वाले होते हैं उससे पहले या फिर उसके एक या दो दिन बाद ही अपना pregnancy test कर लेती हैं तो ऐसे मैं उनका pregnancy test kit का result negative आता है लेकिन वास्तम में वो महिला pregnant होती है तो आपको कम से कम period miss होने के साथ से 10 दिन के बाद ही pregnancy test करना है ताकि आपको सही result मिल सके तीसरा कारण होता है बहुत देर के बाद अपना result देखना कई बार महिलाओं सेंपल डालने के बाद pregnancy test kit को रख देती हैं और इसक आपको बिल्कुल नहीं करना है आपको pregnancy test kit में सेंपल डालने के बाद 5-6 मिनट के अंदर ही result को देख लेना है अगर आप इससे ज़्यादा देर तक kit को रखे रहने देंगे तो pregnancy test kit में HCG हार्मोन का reaction खत्म हो जाएगा और उसकी वज़े से आपको pregnancy test kit में result negative आएगा चौथा कारण हो सकता है twins pregnancy देखिए pregnancy test kit महिला के सरीर के HCG लेवल को चेक करती है और उसी की हिसाब से बताती है कि आपने pregnancy conceive कर ली है या फिर नहीं लेकिन अगर आपको एक से ज़्यादा pregnancy है तो इसकी वज़े से HCG का लेवल इतना ज़्यादा हो जाता है कि kit को ये लगता ह ये गलत है और इसी की वज़े से वो आपको negative pregnancy दिखा देती है जबकि आपको pregnancy conceive हो चुकी होती है तो ये भी एक reason हो सकता है जिसकी वज़े से आपको pregnancy test kit में false negative आ जाता है तो ये तो मैंने आपको ये बताया कि आपको गलत result कब मिलता है इसका मतलब ये है कि आपने pregnancy तो conceive कर ही है लेकिन फिर भी आपको pregnancy test kit में result negative ही दिखाई देता है अब बात करते हैं कि periods क्यों लेट हो जाते हैं इसमें सबसे पहला कारण हो सकता है breastfeeding की वज़े से अगर आपकी recently delivery होई है और आप अभी अपने बच्चे को दूद पिला रही है उसको breastfeed कर आ रही है तो उस condition में भ आप बाहर जाकर काम कर रही है तो इस condition में आपको बहुत ज़्यादा stress रहता है और इसी stress की वज़े से आपको आपके periods late हो जाते हैं और अगर आप pregnancy conceive करना चाती है तो ऐसे में आपको stress भी कम से कम लेना चाहिए क्योंकि इसकी वज़े से भी आपको pregnancy conceive करने में problem आ सकती है इ यदि आपको कोई बिमारी चल रही है, आपका कोई treatment चल रहा है, आपकी कोई दवाईयां चल रही है, तो इस वज़े से भी आपको periods late हो जाते हैं या फिर आपको बहुत कम नीद आती है या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा exercise कर रहे हैं आप बहुत ज़्यादा travel कर रहे हैं यानि कि अगर आप अपनी life style में बहुत सारी ऐसे changes कर रहे हैं जो पहले आपकी साथ नहीं हुआ करते थे तो ऐसी condition में भी आपके periods late हो जाते हैं और एक normal सी बात है तो इन सभी condition में आपके periods late हो सकते हैं या फिर हो सकता है कि आपने pregnancy conceive कर ली हो तो एक बार period miss होने के 7 से 10 दिन के बाद आप अपना pregnancy test कर लें ताकि आपको clear हो जाए कि आपको pregnancy है या नहीं और अगर आपको pregnancy नहीं है फिर भी आपके periods late हो रहे हैं तो एक बार आप ये notice करें कि क्या आपने अपनी life style में कुछ changes किये हैं जिसकी वज़े से आपकी period cycle बिगड़ गई है और अगर ऐसा भी नहीं है तो एक बार doctor से मिलकर जाज चरूर कर वालें मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ share चरूर करें चलिए अब मैं मिलती हूँ आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए स्वास्त रहिए